हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, NEET UG के एस्पिरेंट्स के लिए यहाँ पर दो बहुत ही बड़ी शॉकिंग न्यूज़ निकल कर आ रही है दोस्तों यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर। दोस्तों वो क्या अपडेट है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि उम्मीदवारों की तरफ से काफ़ी कमेंट आ रहे थे पोस्टपोन्ड को लेकर, कोई ऑफिशियली अपडेट आई या नहीं आई इस चीज़ को लेकर। तो दोस्तों आप सभी के लिए एनटीए द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर आ रही है पोस्टपोन्ड को लेकर, क्योंकि दोस्तों फाइनली अगर उम्मीदवारों को इस अभियान से सफलता नहीं मिलती है तो उम्मीदवार अब कौन सी अभियान जो है वो चलाएंगे यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर। दोस्तों उसको लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। साथ ही दोस्तों एनटीए द्वारा क्या रिप्लाई मिला है यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको दो शॉकिंग अपडेट देने वाला हूं कि दोस्तों पहला जो अपडेट है वो एनटीए द्वारा है कि एनटीए द्वारा यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर क्या अपडेट आ रही है, और साथ ही दोस्तों अगर इस अभियान से उम्मीदवारों को सफलता नहीं मिलती है तो उम्मीदवारों का अगला कदम क्या होगा वो भी मैं आप सभी को बताने वाला हूं, क्योंकि दोनों अपडेट आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं इस दोनों अपडेट के रिगार्डिंग, यूजी पोस्टपोन्ड के रिगार्डिंग। यहां पर देख सकते हैं कि पवन भड़ाना की तरफ से आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रहा है यहाँ पर यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर। दोस्तों वो क्या अपडेट है उसके बारे में आपको पहले बताता हूँ। जैसा कि दोस्तों पहले आप ये इमेज देख लीजिए, यहाँ पर कल यानी कि दोस्तों कल जो है आप सभी के लिए, आप सभी यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर यहाँ पर एनटीए द्वारा एक मुलाकात की गई, एक मीटिंग की गई और कई सारे लेटरों भी यहाँ पर सौंपे गए यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर, और वो भी विथ फैक्ट यहाँ पर जो है इशू के साथ, और इसकी जो एग्ज़ाम है उसे क्यों डिले होना चाहिए इसके रिगार्डिंग। पहले आप यहाँ पर इमेज देख लीजिए, क्योंकि दो चार उम्मीदवार जो गए थे और साथ ही पवन भड़ाना जी भी इसके रिगार्डिंग में गए हुए थे। चलिए दोस्तों वो मैं आपको दिखा दिया हूँ। अब दोस्तों मैं आप बताता हूं कि उनके तरफ से क्या अपडेट आया है। यहाँ पर पहला दोस्तों देख सकते हैं कि उनके तरफ से बताया गया है कि first time when I meet Vineet Joshi sir after soon time will meet again for the student causes, अगर सब कुछ ठीक रहा तो, but some disturbing elements are trying to stop my the entry in politicals. यहाँ पर सकते हैं कि I am, I am in touch with ministry. साथ ही यहाँ पर सकते हैं कि कल जो है यहाँ पर जो है पवन भड़ाना जी जो हैं वो विनीत जोशी यानी कि डायरेक्टर एनटीए के उनसे मी मिले और साथ ही यहाँ पर जो है यूजी पोस्टपोन्ड को लेकर जो है उनकी वार्तालाप हुई। पर यहाँ पर कल जो है कुछ डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स यानी कि कुछ पॉलिटिशियन उनको यह नहीं चाहते हैं कि इस वो एग्ज़ाम को यहाँ पर पोस्टपोन कराया जाए। इस चीज़ को लेकर यहाँ पर कई सारे ऐसे अभ्यर्थी भी दोस्तों हैं कि यूजी के एग्ज़ाम को वो पोस्टपोन नहीं चाहते हैं। पर दोस्तों देख सकते हैं कि उनके तरफ से एक और इन्फॉर्मेशन है जो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, क्योंकि इस पर आप देख सकते हैं कि इस पर कितने दिन के लिए मांगे हुई हैं वो भी इस पर जो है स्पष्ट नहीं किया गया है। पर फाइनली कल जो है एनटीए के डायरेक्टर से इनकी मुलाकात हुई है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि कई सारे इशू को लेकर यहाँ पर जो है यूजी के कई सारे जो इशू हैं उसको लेकर यहाँ पर वार्तालाप की गई। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप सभी के लिए जो उनके तरफ से मांग थी वो यहाँ पर सकते हैं कि NTA defer NEET UG, it's humbly request at the rate DP Radha BJP and DG NTA. Students are really depressed and taking pain. Please listing them postpone 45 date NEET UG. It's यहाँ पर देते हैं कि as it not bigger matter for you but we will we will helpful helpful for NEET UG student. यानी कि दोस्तों जो इनकी मांग थी उस मीटिंग के रिगार्डिंग उनकी मांग थी कि जो NEET UG की एग्ज़ाम है उसको कम से कम यानी कि 45 दिन तक यहाँ पर डिले करना चाहिए और यह कोई बड़ा मैटर नहीं है। अगर हायर अथॉरिटी अगर यह चाहती है तो वो ईजिली इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर देगी और यूजी के एस्पिरेंट्स को उनकी परेशानियों से, उनकी दिक्कतों से, उनकी टेंशन से उन्हें मुक्त कर सकती है कि वो अपनी और बेहतरीन तैयारी कर चुके। पर दोस्तों यहाँ पर पॉसिबिलिटी अभी तक उनके रिगार्डिंग कुछ बताया नहीं गया है। पर दोस्तों टाइम्स नाउ के रिगार्डिंग माने तो यहाँ पर आप सभी के लिए एक अच्छी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जिसमें कि यह बताया जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है यानी कि दो एग्ज़ाम क्लासेस होने के यहाँ पर चांसेस लग रहे हैं। पर दोस्तों इसी के रिगार्डिंग अगर एनटीए अपने जजमेंट के अनुसार सीयूईटी की एग्ज़ाम कराता है जुलाई के सेकेंड वीक तक, तो आप यह फाइनली मान सकते हैं कि यूजी की एग्ज़ाम 100% postponed होंगे। पर दोस्तों अगर एनटीए अपने बात से मुकरता है और इसकी exam date यूजी के बाद रखता है तो आप सभी के निर्धारित समय पर एग्ज़ाम हो सकती है। पर दोस्तों यहाँ पर बहुत ही कम चांसेस बताया जा रहा है कि एनटीए जो है अपने बात से मुकरेगा और यूजी की जो एग्ज़ाम है उसे यहाँ पर डिले करेगा। पर दोस्तों देखना यह है कि आखिर जो अंतिम निर्णय है वो क्या होता है, क्योंकि एक या दो दिन के अंदर इसके रिगार्डिंग कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण निकल कर आने वाली है, जो मैं आप सभी को बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों अभी के लिए यही अपडेट निकल कर आ रही थी जो हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर किया गया। अगर यूजी के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी सबसे पहले दोस्तों आपको हमारे चैनल study zone के माध्यम से वो अपडेट शेयर की जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।